हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे। So welcome back to my channel Sadhana Pal में साधना। तो आज फिर से आई हूँ एक नया vlog लेके आप सभी के लिए। बहुत ही ज़्यादा रिक्वेस्ट थी आप सभी के लिए, आप सभी की आ, कि मैम vlog लेके आइए। तो मैंने भी आपसे एक प्रॉमिस किया था कि मैं एक दिन एक आप फैशन से रिलेटेड वीडियो लेके आऊँगी एंड एक दिन छोड़ के जो है vlog आएगा। तो आज मैं vlog शूट करने जा रही हूँ। तो आज मैं किस चीज़ का vlog शूट करने जा रही हूँ तो वो मैं पहले आपको बता दूँ। जो जिस कमरे में मैं, जिस room में मैं वीडियो शूट करती हूँ, जो कि मेरा स्टूडियो मैंने छोटा सा बना के रखा हुआ है, तो आज मैं उसी को क्लीन करूँगी। बहुत दिन हो गए, बहुत ज़्यादा सामान फैला हुआ पड़ा है और बहुत पर्दे भी काफ़ी गंदे हो गए, तो वो room काफ़ी गंदा हो चुका था। तो मैंने सोचा आज मैं उसकी cleaning कर लूँ, तो साथ साथ cleaning भी हो जाएगी और एक vlog भी शूट हो जाएगा। तो आज मैं उसी का vlog आपको दिखाने वाली हूँ। तो इसके लिए मैंने साड़ी वेयर किया हुआ है एंड
तो ये है साड़ी का कुछ इस तरीके से फुल लुक। एंड साड़ी कोई मैंने बहुत ज़्यादा डिफरेंट तरीके से नहीं वेयर किया हुआ है, जैसे कि सिंपल तरीके से हाउस वाइफ साड़ी वेयर करती हैं, तो ये एक सिंपल साड़ी है। एंड इसी साड़ी में आपको vlog शूट करके दिखाने वाली हूँ। तो vlog जो है, जैसा कि आप जानते हो कि, कि जो है cleaning का vlog है, तो cleaning के लिए क्या करना होगा मुझे, तो सबसे पहले अपने बालों में जूड़ा बनाना होगा, क्योंकि cleaning में जो है बालों को भी मतलब गंदा नहीं है वो करना है एंड फेस को भी ढक जो ढक लेना है, ताकि हमारे जो डस्ट है वो हमारे मुंह के अंदर या जो है नोज़ वगैरह के अंदर ना जाए या हमारे फेस भी बचा रहें और जो है मतलब डस्ट से एंड हमारे बाल वाल भी बचे रहें। तो इसके लिए मैं इसी साड़ी से सबसे पहले करूँगी अपना फेस कवर। तो साड़ी का पल्लू मैंने ऑलरेडी लंबा रखा हुआ था, ताकि मुझे पता था कि मैं मुझे इसी साड़ी पे जो है cleaning करनी है और मुझे जो है फेस कवर करके ही cleaning करनी है, क्योंकि cleaning जो है बिना फेस कवर के अगर हम करेंगे तो फिर बस वही है कि सब पूरा बाद में बहुत अजीब टाइप से बन जाओ भूत पूरा।
उल्टा।
<laughs> तो ये रहता है कि थोड़ा सा डस्ट से भी बचना है और cleaning भी इम्पोर्टेंट है। और तो मैंने किया हुआ है इसी साड़ी से फेस कवर, पल्ले को मैंने थोड़ा सा लंबा रखा हुआ था फेस कवर के लिए और कुछ इस तरीके से मैंने फेस कवर किया हुआ है, जो कि आपने मेरे वीडियो में देखा हुआ है सामने ही।
आप पता कौन लग रही है? जो अनाथ आश्रम की तरफ से नहीं आती औरतें।
और अब मेरा फेस कवर हो चुका है टाइटली। अब इसके बाद मैं स्टार्ट करूँगी room की cleaning. तो साड़ी जो है, साड़ी का फैब्रिक मैं आपको बता दूँ, ये सिल्क साड़ी, सिल्क फैब्रिक में साड़ी है और मतलब सिल्क और ये लाइक्रा कुछ मिक्स है फैब्रिक और बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल साड़ी है। और ये मैंने मीशो से ही मंगाई थी साड़ी। तो सबसे पहले तो आप लोग जो है room देख लिए कितना ज़्यादा गंदा है, मतलब cleaning के पहले की कंडीशन कुछ ऐसी है room की। मतलब मैं इसमें डेली वीडियो शूट करती हूँ और डेली क्या रहता है कि सामान फैल जाता है इधर से उधर, और वीडियो शूट करने में ही इतना थक जाती हूँ कि मन नहीं करता कि कुछ भी सामान उठा के रखूँ। और ये जो आप लोग पर्दा देखते हो अलमारी में डेली पड़ा हुआ, तो आज पर्दे को ओपन करके दिखाने जा रही हूँ। कुछ इस तरीके से अलमारी पूरी फैली पड़ी है और ये आ, मतलब अलमारी दो अलमारियों में तो कुछ इस तरीके से लगे हुए थे कांच के बर्तन क्योंकि अभी शो मतलब अभी मेरे यहाँ कोई ड्रॉले वगैरह नहीं बनी है खुली है अलमारी तो बहुत ही ज़्यादा डस्ट आ जाती है इन बर्तनों में और ये साफ़ करने पड़ते हैं जल्दी जल्दी। तो ये मैंने लिया हुआ झाड़ू और ये एक साफ़ कपड़ा लिया हुआ जिससे मैं कांच के बर्तनों को सबको जो है साफ़ करूँगी। और सबसे पहले, सबसे पहला काम मैं कर लेती हूँ जाला साफ़ करने वाला काम। तो मैंने यहाँ पे एक चेयर की हेल्प ली हुई है क्योंकि हाइट ऑलरेडी बहुत ही ज़्यादा कम है। और इसलिए ना बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है सफ़ाई वफाई करने में। और cleaning करने के लिए आई थिंक दो लोगों की ज़रूरत पड़ती है कि कभी कभार अगर, अगर चेयर वगैरह पलट जाए ना तो फिर <laughs> हाल बेकार हो जाएगा। तो इसलिए ना बट कोई है नहीं हेल्प करने वाला तो यहाँ को तो खुद ही सब कुछ अकेले ही करना पड़ता है। और तो सबसे पहले मैंने किया हुआ है मतलब सारे मैंने चारों कोनों के जाले साफ़ कर दिए हुए हैं, क्योंकि जो सबसे पहला काम है वो जाले साफ़ करने वाला, क्योंकि ऊपर से ही cleaning स्टार्ट करनी थी। तो जाले भी बहुत ज़्यादा दिन से साफ़ नहीं हुए थे तो मैंने सोचा चलो आज इसी बहाने जो है मेरा room भी क्लीन हो जाएगा। और वैसे भी रक्षाबंधन आ रहा है तो वैसे भी तो मुझे cleaning तो करनी ही थी, आज नहीं तो कल। तो मैंने सोचा चलिए मैं कुछ ज़्यादा दिन पहले ही कर लूँ, ताकि जो है जब vlog शूट करना होता है ना cleaning में तो फिर थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगता है, क्योंकि फ़ोन को सेट करो, फिर उस तरीके से साड़ी भी पहननी पड़ती है। आप लोग बोलते हो कि साड़ी में vlog मैम बनाया कीजिए तो मैं आप लोगों की भी कमेंट का ध्यान में रखती हूँ कि चलो मैं साड़ी में vlog जो है जो भी काम करूँगी तो मैं आपको साड़ी पहन के ही मतलब दिखाऊँगी कि मतलब साड़ी पहन के ही काम करके दिखाऊँगी। तो उसमें थोड़ा सा और ज़्यादा टाइम लग जाता है। और ये आज मैंने पूरी अच्छे से Deep cleaning किया हुआ है room को मतलब बहुत ही अच्छे से एक एक चीज़ें साफ़ किया हुआ है। और यहाँ पे जाले जो हैं बहुत ही आ, मतलब झाड़ू से ही मिल गया था मुझे इतना ज़्यादा ज़रूरत नहीं थी कि जाले वाला मुझे मॉप लेना पड़े बट मुझे झाड़ू से ही मिल गया था इसलिए मैंने झाड़ू से ही जाला साफ़ कर दिया है। और मतलब जाला भी अच्छे से साफ़ हो गया है चारों कोनों का मैंने चेयर की हेल्प से ही जाला साफ़ कर दिया हुआ है। और दीवारें भी थोड़ा सा डस्ट पकड़ती है क्योंकि ये वाला room जो है बालकनी का room है और बालकनी से जो है डस्ट वगैरह आती रहती है ज़्यादातर। क्योंकि बालकनी जो है मोस्टली खुली ही रहती है, उसका जो गेट होता है वो खुला ही रहता है ज़्यादातर। और इस वजह से ना इस वाले room में डस्ट थोड़ी सी ज़्यादा आती है और अभी शीशे वगैरह नहीं लगे हुए हैं तो और भी ज़्यादा आती है। तो ये जाले हो गए हैं साफ़। अब आती हूँ अलमारी की तरफ़। तो यहाँ अलमारी में काफ़ी सामान फैला था और जैसा मैं डेली वीडियो शूट करती हूँ तो वो वाला सामान तो मेरा सब फैला ही पड़ा था, ज्वेलरी वगैरह, फुटवेयर वगैरह। तो मैंने स्टार्टिंग किया ऊपर की अलमारी से और ऊपर की अलमारी में सारे टेडी बेयर लगे हुए थे। ये मैं जो है जैसे कभी मैं मशीन वगैरह लगाती हूँ तो अगर मुझे टेडी बियर, चादर वगैरह इस टाइप की चीज़ें गंदी लगती हैं ना तो मैं ना बीच बीच में इन सब चीज़ों को मशीन में डाल देती हूँ तो वो क्लीन हो जाता है। तो अभी ना मैंने क्या किया हुआ है, अभी मैंने अभी मैंने कुछ दिन पहले ही टेडी बेयर सारे मशीन में डाल के जो है वॉश किए हुए थे तो टेडी बेयर सारे साफ़ थे। बट ये है कि अलमारी में डस्ट थी तो मैंने सोचा कि चलो इनको हटा के और ना मैं अच्छे से क्लीन कर दूँ सब पूरी आज अलमारी। और बस जब कभी cleaning करती हूँ तो यार एक चीज़ से बहुत डर लगता है, छिपकली जब आ जाती है तो बहुत ज़्यादा डर लगता है। तो इस वजह से ना cleaning थोड़ी सी मुश्किल हो जाती है <laughs> मन नहीं होता है। तो यहाँ पे मैंने सारे टेडी बेयर जो है नीचे डाल दिए थे और हटा के इसके बाद मैंने पूरा वैक्सीन पड़ा हुआ था अलमारी में तो मैंने पूरी वैक्सीन क्लीन कर लिया था कपड़े से। यहाँ पे मैंने दो कपड़े लिए हुए थे साफ़ करने के लिए और एक से मैं जो है वैक्सीन साफ़ करूँगी और दूसरे कपड़े से मैं जितने भी बर्तन लगे हुए थे इसमें कांच वगैरह के, फाइबर के तो वो सारे मैं साथ ही में साफ़ करती जाऊँगी। और यहाँ पे मैं आपको Deep cleaning बता रही हूँ, कभी भी आप जो है अपने room की cleaning किया कीजिए तो जैसे सारा सामान इकट्ठा फैला के मत डाला करो, क्योंकि अगर हम सारा सामान फैला के डाल देंगे, जैसे किसी भी चीज़ की हम cleaning करेंगे, किचन की है, room की है तो कभी-कभी ऐसा होता है कि मैंने बहुत लोगों को ऐसा देखा है कि cleaning के टाइम क्या करते हैं कि सारा सामान पहले ही निकाल के बाहर डाल देते हैं और जब कभी बीच में कोई काम पड़ जाए अचानक से तो फिर क्या रहता है कि सारा सामान फैला पड़ा और हम उसके अलावा जब तक cleaning ख़त्म नहीं होगी तब तक हम कोई काम भी नहीं कर सकते। तो आप लोग ऐसा बिल्कुल भी मत किया करो, मतलब room को कभी भी या किचन को कभी भी आप लोग क्लीन किया करो तो थोड़ा थोड़ा सा क्लीन करते जाइए, थोड़ा थोड़ा सा फैलाते जाइए, जिस तरीके से मैंने किया हुआ है। देखो मैंने ऊपर के टेडी बेयर सबसे पहले हटाए थे, उसके बाद में ऊपर की पूरी अलमारी मैंने क्लीन कर दी है। उसके बाद में अब आई हूँ मैं सेकंड नंबर पे अलमारी पे, तो यहाँ पे मैं सेकंड नंबर की अलमारी जो है आ, के जो बर्तन हैं तो मैं उनको हटा रही हूँ। तो मैं सारे बर्तन को एक ही बार में मतलब जो डस्टिंग कर करके मैं नीचे रखती जा रही हूँ, ताकि हमारी जो है एक साथ cleaning हो जाए। और ऐसे क्या होता है कि जल्दी भी जाती है और सामान फैलता भी नहीं है। तो यहाँ पे मैंने सारे जो है जो है अलमारी के बर्तन हटा दिए थे और उनको क्लीन भी कर लिया था। अब मैंने ऊपर की वैक्सीन तो साफ़ ही कर दी थी। अब इसे मैं टेडी बियर जो है ऐसे डस्ट मतलब डस्टिंग कर करके मैं थोड़ा सा कपड़े से झाड़ झाड़ के रखती जा रही हूँ। बहुत ज़्यादा गंदे नहीं है, सिर्फ उनको झाड़ना था, थोड़ा बहुत जो भी धूल थी तो मैंने कपड़े से कर दिया हुआ है। तो हमारी ऊपर की अलमारी तो कंप्लीट हो चुकी है। देन इसके बाद में अब देखो आती हूँ मैं सेकंड अलमारी में। तो सेकंड अलमारी का मैं सामान ऑलरेडी निकाल चुकी हूँ एंड मैंने कपड़े को चेंज कर लिया हुआ है, मतलब दूसरा कपड़ा मैंने ले लिया हुआ है जिससे करनी है डस्टिंग। तो यहाँ पे जो है डस्टिंग भी अच्छे से हो गई है। और आप हमेशा ना सूखे कपड़े से डस्टिंग किया करो, इससे क्या होता है कि धूल आपका जो है बहुत ही अच्छे से मतलब डस्टिंग हो जाता है, मतलब चिपकता नहीं है बिल्कुल भी। वैक्सीन भी आपका बिल्कुल साफ मतलब साफ़ हो जाता है अच्छे से। और अगर गीले कपड़े साफ़ होते तो वो बाद में ना एक निशान पड़ जाता है।
तो सूखे कपड़े से ही मैंने डस्टिंग किया हुआ है और आजकल बरसात का सीज़न है तो वैसे भी यार हम बरसात के सीज़न में बहुत ही ज़्यादा हर जगह सीलन टाइप का रहता है। तो वो चीज़ें जो है भी ख़त्म हो जाती हैं सूखे कपड़े से। और मैंने यहाँ पे जो है रक्सीन पूरी क्लीन कर दिया था कपड़े से। इसके बाद में मैंने बर्तन तो पहले ही क्लीन कर लिए थे जब मैंने इनको निकाले थे अलमारी से। और इसके बाद ना सारे बर्तन मैंने लगा दिए हुए हैं और अब ना इसके नीचे की अलमारी पे आ गई हूँ साफ़ करने पे। तो इसके नीचे की अलमारी यहाँ पे ट्रे वगैरह जो हमारे घर में एक्स्ट्रा ट्रे रहती है, जैसे किचन में जो है सिर्फ़ इतना ही सामान मैं रखती हूँ जितना कि डेली यूज़ में बस हमारे काम आए, बस इतना ही रखती हूँ। बाकी बहुत सारे जो बर्तन एक्स्ट्रा वाले होते हैं कांच वगैरह के तो वो ना मैं इसी अलमारी में रख देती हूँ। तो कभी जब कोई फेस्टिवल पड़ता है या कभी ज़्यादा लोग आ गए तो फिर इनको निकालती हूँ और फिर इनको वॉश करके ही सारा यूज़ करती हूँ। और तो यहाँ पे ना मैं इसी अलमारी में रख देती हूँ क्योंकि अभी कवर्ड वगैरह कुछ है नहीं, जैसा कि मैं बता चुकी हूँ आपको। तो सेकंड अलमारी भी मैंने कुछ इस तरीके से बर्तन सारे इसके हटा दिए थे और इसके बाद मैंने रिक्सिन की जो है डस्टिंग अच्छे से कर दी थी और अलमारी में भी थोड़ा सा जाला वगैरह लग जाता है, डस्ट वगैरह हो जाती है। तो वो भी मैंने कपड़े से क्लीन कर दिया था। अब सारे जितने भी बॉक्स यहाँ पे रखे थे तो सारे बॉक्स को मैंने एक एक करके क्लीन करके और साथ ही में मैं इस तरीके से लगाती जा रही हूँ। इससे क्या होता है, हमारा टाइम भी बच जाता है और हमारी cleaning भी अच्छे से हो जाती है और बीच में अगर कोई काम हमें पड़ गया, पड़ जाए, अचानक से कहीं जाना पड़ जाए, अचानक से कोई मेहमान आ जाए घर पर cleaning के टाइम तो ये नहीं होता है कि नहीं सामान सारा फैला पड़ा है, हम बीच में cleaning जो है रोक के वो सारे भी काम कर सकते हैं और सामान भी मतलब फैला नहीं पड़ा रहता, हम चाहें तो दूसरे दिन भी कर सकते हैं। तो ऐसा जो है हो सकता, ऐसा हो जाता है। तो आप इस तरीके से जो है आ, मतलब पूरा सामान फैला के मत किया कीजिए, इस तरीके से थोड़ा थोड़ा सामान ना निकाल के ही cleaning किया कीजिए, इससे आपका सर दर्द भी नहीं होगा और cleaning भी अच्छे से हो जाएगी और बाकी के काम भी हो सकते हैं। इसके बाद जो सबसे नीचे वाली अलमारी थी तो इसमें जो है मेरा सामान रहता है जो मैं वीडियोस बनाती हूँ तो कुछ ज्वेलरी मैं यहाँ पे रख लेती हूँ। जैसा कि कभी मैं लाइव आती हूँ तो आप लोग बोलते हो कि मैम ये पहनिए वो पहनिए, तो यहाँ से निकाल लेती हूँ। और फुटवेयर भी मैं यहीं पे सामने ही रख लेती हूँ बॉक्स में, क्योंकि आ, मुझे तो डेली ही वीडियो शूट करना होता है और डेली ही मुझे ज्वेलरी फुटवेयर और ये सारी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। तो मैं अंदर या कब सेफ वेफ में नहीं रखती हूँ, क्योंकि सेफ में रखूँगी फिर निकालूँगी फिर रखूँगी तो ऐसे ना फिर बहुत टाइम हो जाएगा। तो मैं यहीं पे अपने room में कुछ चीज़ें रख लेती हूँ। और कुछ जो है फुटवियर ऐसे थे जिनका बॉक्स जो है टूट गया था तो मैंने उनको फेंक दिया बॉक्स को। और फुटवेयर को ना मैंने जो है पॉलीथीन में करके रखा हुआ है। इससे क्या होगा कि गंदे भी नहीं होंगे फुटवेयर और जो है अच्छे से साइड में रखे भी रहेंगे। तो ये जो जितनी भी पॉलीथीन थी बड़ी मैंने उसमें कर दिए थे। और इसके बाद में ये ज्वेलरी भी फैली पड़ी हुई डेली डेली नहीं संभाल पाती हूँ मैं। और ये ना मैं हफ़्ते में एक बार, वीक में वन टाइम सिर्फ मैं ज्वेलरी को सही करके रखती हूँ। बाकी क्या करती हूँ कि रैपर मतलब पॉलीथीन के अंदर पैक करके रख देती हूँ, ऐसा नहीं कि ऐसे ही डाल देती हूँ, क्योंकि ऐसे अगर डाल दूँगी ना तो ज्वेलरी ख़राब हो जाती है। <clears throat> तो यहाँ पे जितने भी जूड़ा वगैरह जो भी चीज़ें मैं जो है यूज़ करती हूँ वीडियोज़ के लिए एसेसरीज़ वगैरह यूज़ करती हूँ तो वो सारी जो है मैंने पॉलीथीन में पैक कर करके ऐसे बॉक्स में करके मैं रख देती हूँ। तो मुझे ना वीडियो के टाइम अलग अलग सारी चीज़ें जल्दी से मिल जाती क्योंकि और तो कोई है नहीं हेल्प करने वाला जो उठा उठा के मुझे चीज़ें देगा और मैं वीडियो शूट करती जाऊँगी। और ऐसे ना मैं ही मैं रख देती हूँ अलग अलग कैटलॉग कर मतलब कैटलॉग टाइप से चीज़ें। तो ऐसा, ऐसे मुझे ना पता रहता है कि कौन सी चीज़ किसमें रखी है मतलब गोल्ड ज्वेलरी किसमें है, सिल्वर ज्वेलरी किसमें है। और ज्वेलरी आप कभी भी आर्टिफिशियल ज्वेलरी लें तो अगर आपके पास ज़्यादा है आर्टिफिशियल ज्वेलरी या कम है तो भी तो आप अगर चाहते हो कि आपकी ज्वेलरी बहुत ज़्यादा दिन तक चले तो ज्वेलरी को हमेशा आप जिस रैपर में ज्वेलरी, जिस रैपर से ज्वेलरी को निकालते हैं, आप वापस से उसी रैपर में ज्वेलरी को हमेशा रखा कीजिए। और एक जो कागज़ का बॉक्स आता है ना, उसमें हमेशा पैक करके रखा कीजिए या फिर एक डिब्बी जो प्लास्टिक की आती है, आप डिब्बी में करके तो इस तरीके से जो है आप रख दिया करो। तो इससे क्या होगा कि ज्वेलरी आपकी कभी भी नहीं ख़राब होगी, सालों साल आपकी नई बनी रहेगी ज्वेलरी और आपकी कभी ज्वेलरी नहीं ख़राब होगी। तो मैं ज्वेलरी को ऐसे ही ज्वेलरी की केयर करती हूँ, इसलिए मेरी ज्वेलरी ना हमेशा नई आपको लगेगी। आप मेरी कोई भी ज्वेलरी जो है मतलब एक साल पुरानी, डेढ़ साल, दो साल पुरानी कोई भी ज्वेलरी आप देखिए, सारी ज्वेलरी आपको ऐसा लगेगा कि मैंने अभी मंगाई हुई है। और अगर आपके पास कॉटन मतलब इस टाइप की पॉलीथीन्स नहीं है ज्वेलरी के लिए तो आप ना कॉटन का यूज़ कर लीजिए। कॉटन को पहले नीचे डिब्बे में बिछाइए, उसके बाद में उसके ऊपर ज्वेलरी रखिए, उसके ऊपर एक बार और कॉटन को बिछाइए तो इस तरीके से भी मतलब ज्वेलरी में बाहर की हवा नहीं लगनी चाहिए। तो अगर हवा लगने से हमारी ज्वेलरी क्या होता है कि ख़राब जल्दी हो जाती है पानी पड़ने से इस टाइप से। तो मैं कुछ इस तरीके से अपनी सारे सामान को रखती हूँ अलग अलग कैटलॉगिंग में, इसीलिए मैं वीडियोज़ में मतलब कभी कभी क्या होता है कि एक एक दिन में दो दो तीन तीन वीडियोज़ मुझे शूट करने पड़ जाते हैं और कभी किसी ड्रेस पे सिल्वर ज्वेलरी पहनती हूँ, किसी पे गोल्ड ज्वेलरी पहनती हूँ और किसी मैचिंग मैचिंग की ज्वेलरी तो यार अभी इतना ज़्यादा कोई कवर्ड तो बना नहीं है जो मैं अलग अलग कवर्ड में सारी चीज़ें रखती जाऊँ। तो ऐसे ही डिब्बों में पैक करके मैं रख देती हूँ यहीं पर और मुझे सारी चीज़ें मिल जाती हैं ईज़िली। और इसके बाद ना मैंने यहाँ से सारा सामान जहाँ जहाँ रखना था पूरे बॉक्सों में करके रख दिया हुआ है। अब इसके बाद में अब अलमारी हो चुकी है खाली तो मैं अलमारी को भी डस्टिंग कर लूँगी। और मैंने उसी कपड़े से, जिस कपड़े से ऊपर डस्टिंग किया था, उसी कपड़े से मैंने अलमारी भी डस्टिंग कर लिया हुआ अच्छे से। और इसमें जो है रक्सीन बिछा देती हूँ ताकि जो है आ, कभी अगर डस्ट वगैरह आए तो अलमारी भी अलमारियाँ जो हैं जो अलमारियों की पेंट होती है वो ख़राब नहीं होती है मतलब वो अच्छे से बनी रहती है। और ये जो है आ, मैंने कर दिया हुआ है और इसके बाद में अब जो है डस्टिंग तो हो गई और साड़ी ना बहुत बार आज बिगड़ी थी क्योंकि ऐसा था कि साड़ी में जो है vlog वगैरह शूट करती हूँ तो यार बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है मुझे और आज के vlog में तो साड़ी दो तीन बार खुल गई थी मेरी।
बार बार मैं साड़ी को संभाल रही थी क्योंकि चिकने कपड़े में साड़ी है, थोड़ा सा जो लाइक्रा वाला, सिल्क वाला कपड़ा होता है वो थोड़ा सा स्लिपरी टाइप का होता है, खिसकता रहता है, तो इसलिए ना और ज़्यादा सेफ्टी पिंस का भी मैंने यूज़ नहीं किया था, क्योंकि मुझे लगा कि vlog में साड़ी मतलब vlog में मैं सेफ्टी पिन ज़्यादा नहीं यूज़ करती हूँ, साड़ी डैमेज होने का डर रहता है, इसलिए मैं ज़्यादा सेफ्टी पिन नहीं यूज़ करती हूँ। और कुछ इस तरीके से मैंने वैसे भी डेली यूज़ में साड़ी में सेफ्टी पिन आई थिंक कोई भी नहीं यूज़ करता होगा इतना ज़्यादा, तो इसलिए मैंने इस तरीके से कुछ साड़ी को वेयर किया था। और अब ना पूरी डस्टिंग हो चुकी है। अब मैं सारे बॉक्सों को, जितने भी फुटवेयर के बॉक्स थे तो उनको मैंने अलग अलग से सब पे डस्टिंग करके मैंने आ, सब सबको कपड़े से झाड़ के मैंने लगा दिया था अलग अलग। और एक साइड में मैंने ज्वेलरी है, बैंगल्स है, तो ये सारी चीज़ें मैंने लगा दिया था। अब जो जिनके बॉक्स टूट गए थे फुटवेयर्स के, तो उनको मैंने ना पॉलीथीन में करके इस तरीके से रैप करके मैंने रख दिया था। और तो ये भी जो है गंदे नहीं होते हैं। और जैसे जो वेलवेट के फुटवेयर होते हैं वो वो जल्दी ही डस्ट पकड़ते हैं, तो उनको बहुत ज़्यादा केयर की ज़रूरत होती है, तो ऐसे मैं पॉलीथीन में सारे रख देती हूँ तो ये क्लीन बने रहते हैं। और मैंने यहाँ पे कुछ इस तरीके से रख दिया। अब ये पूरी अलमारी की डस्टिंग तो अच्छे से हो गई है और ये बहुत ही कम टाइम में भी हुई है, आप देख सकते हो आपके सामने ही मैंने किया हुआ है। अब इसके बाद में ये मेरी रिंग लाइट है जो कि ख़राब हो गई है। और आजकल जो भी मैं वीडियो शूट कर रही हूँ तो आप लोग मुझे बोलते हो मैम काफ़ी क्वालिटी डल है, काफ़ी डल है, तो ये ना रिंग बिना लाइट की क्वालिटी है। और बस एक room में भी ज़्यादा लाइट नहीं है, बस एक सी एफ़ एल लगा हुआ है और कुछ भी नहीं है, तो इतनी ही लाइट में मैं आजकल के वीडियो शूट कर रही हूँ। और ये वाली रिंग लाइट मैं सोच रही थी बनवा लूँगी यार, और तो अभी तो नहीं मुझे टाइम मिला है कि मैं इसको लेके जाऊँ, और पता भी नहीं है कि कहाँ पे बनती है, तो इसको मैंने ऐसे ही रखा हुआ है। मैं सोचती हूँ कि मैं कभी जाऊँगी टाइम निकाल के तो फिर देखती हूँ, अगर ये बन जाएगी तो ठीक है, नहीं तो फिर अगर नहीं बन पाएगी तो फिर मुझे तो दूसरी ही लेनी पड़ेगी। अब इसके बाद में जो है अलमारियों की डस्टिंग हो गई है। अब जो लाइट वाला बोर्ड है तो उसको मैंने साफ़ कर दिया हुआ है कपड़े से ही, सूखे कपड़े से। और इसके बाद जो है थोड़ी बहुत लिपस्टिक वगैरह भी यहाँ पे रख लेती हूँ, एक आधी चीज़ें। और साड़ी देखो पूरी खुल चुकी है <laughs> मेरी, और नीचे से बहुत ही ज़्यादा लंबी हो गई है, और पीछे का तो मुझे दिखाई नहीं, पीछे से भी साड़ी का जो ऊपर का लेयर होता है वो निकल गया है। और जो है नीचे से प्लेट्स काफ़ी लंबी हो गई थी, तो प्लेट्स तो मैंने टक कर लिया हुआ है थोड़ा सा उठा के, और बैग का मुझे नहीं दिखाई दे रहा था तो अभी ना मुझे वीडियो में दिखा <laughs> और मतलब तो मैंने फिर इसको बाद में ठीक किया। मैंने बाद में देखा कि यार ये तो पूरी साड़ी खुली पड़ी है, तो मैंने इसको फिर बाद में ना ठीक किया हुआ है और ये सही कर लिया है। अब अब इसके बाद में कंप्यूटर जिस टेबल पे रखा हुआ था तो उस टेबल को भी अच्छे से डस्ट कर, डस्टिंग करना था, तो इसको भी मैंने अच्छे से कर दिया हुआ है सूखे कपड़े से पूरी टेबल को अच्छे से डस्ट कर, डस्टिंग करके। और जो भी यहाँ पे सामान रखा हुआ था तो वो मैंने रख दिया। ये फ़ोटो में मम्मी डैडी की है तो ये मैंने रखी हुई है अपने टेबल पे। और बस यहाँ पे एक बॉक्स रखा हुआ है, जो कि मेरा फुटवियर बहुत ही पुराने इसमें सैंडल्स रखे हुए हैं और इनको अब मैं नहीं पहनती हूँ तो ये ऐसे ही रखे रहते हैं। <laughs> तो ये छोटे हो गए हैं थोड़े से तो इसलिए और भी रखे हुए टाइट होते हैं। और ये ड्रॉल देखो किस, मुझे लगता है ये थोड़ी सी डैमेज भी हो गई। बच्चे वगैरह खोलते रहते हैं ना, उल्टा सीधा सब ऐसे डाल देते हैं खोल खोल के। और इसके बाद ना इसकी भी डस्टिंग हो गई है अच्छे से। अब इसके बाद में जो है चेयर पे खड़े होके कुछ मैं जो ऊपर लगा हुआ है मेरा वो फ़ोटो वाला फ्रेम बड़ा वाला तो उसको भी क्लीन कर दूँगी और यहाँ तक पहुँच नहीं पा रही हूँ मैं, क्योंकि बिना किसी मतलब ये आई थिंक यहाँ पे थोड़ा सा ऊँचा कुछ चाहिए था, स्टूल वगैरह, टेबल वगैरह। तो वैसे तो स्टूल था घर पे, बट मैंने सोचा कि अगर मैं टेबल चेयर पे स्टूल रखूँगी तो मैं गिर सकती हूँ, क्योंकि कोई पकड़ने वाला था नहीं स्टूल को, या फिर एक कोई हो स्टूल पकड़ने के लिए तो फिर ऐसा बन जाता है। तो मैंने ना ऐसे ही कोशिश किया कि मैंने कंप्यूटर पे के टेबल पे एक पैर रखा, एक पैर मैंने चेयर पे रखा और उसके बाद ना मैंने फ़ोटो वाले स्टैंड को, फ़ोटो वाले फ्रेम को ना कपड़े से झाड़ दिया था। एंड इसके बाद में जो है अब कर्टेंस जो है चेंज करने थे आज, क्योंकि ये वाले कर्टेंस बहुत ज़्यादा गंदे हो गए थे तो मैंने सोचा कि आज मैंने room की cleaning किया हुआ है तो मैं आज कर्टेंस भी वॉश के लिए डाल दूँ। और क्योंकि यहाँ पे भी मैंने आपको बताया ना कि यहाँ पे भी कोई शीशे वगैरह नहीं लगे हैं विंडो में, और ये जो फाइबर की प्लाई आती है तो वो बाहर से लग, लगवा दी थी हम लोगों ने स्टार्टिंग में ही। तो इससे क्या रहता है कि अंदर पानी वानी नहीं आता है, बाकी एक जाल, ये जाली टाइप की जो लगती है वो लगी है। और अभी ना ये देखो मैं पर्दे हटा रही थी और छिपकली यहाँ पे आ गई। ये तो मुझे तो बहुत ज़्यादा डर लगता है छिपकली से, बहुत ही ज़्यादा। तो अब ना डर लग रहा था कि यार पर्दे कैसे निकालूँ मैं। और एक मन था कि छोड़ दूँ, चलो हटाओ, मैं ऐसे ही कर, मस्त room तो क्लीन हो ही गया है, इसको कल कर लूँगी। बट फिर मैंने सोचा कि अगर मैं इसको कल के लिए पेंडिंग डाल दूँगी ना तो फिर ये नहीं हो पाएगा, ये ऐसे ही पड़ा रहेगा, फिर कल कभी होता ही नहीं है। तो मैंने आई थिंक छिपकली <laughs> चली गई थी और डर लग रहा था फिर भी, तो मैंने ये डंडे से गिरा दिया था नीचे। और इसके बाद ना मैं ये वाले मेरे पास कर्टन्स रखे थे नेट वाले, तो ये वाले मैं यहाँ पे डाल दूँगी और तब तक के लिए जब तक मैं उनको वॉश करके जो है लगाऊँगी तब तक मैं सोच रही कि मैं इसको डाल दूँगी, क्योंकि मुझे तो वीडियो शूट करना पड़ता है तो बिना कर्टन्स के थोड़ा सा अजीब लगेगा। तो मैंने आज नेट वाले डाल दिए थे कर्टेंस, और जिस पे कर्टेंस पड़े हुए थे जो ये रॉड होती है तो इसको भी मैंने कपड़े से ही पोंछ दिया था। और उसके बाद ना मैंने यहाँ पे कर्टेंस डाले हुए थे, तो ये कर्टेंस जो है थ्री कर्टेंस इसमें डाले हुए हैं, पहले तो फोर पड़े हुए थे। और ये एक ऑरेंज कलर का और एक ये बीच में ब्राउन कलर है, और मतलब दो ऑरेंज कलर साइड में, बीच में ब्राउन कलर था। तो <clears throat> ये मैं कर्टन्स नीचे के लिए लेके आई थी, नीचे हॉल में जो है इसी कलर का पेंट था, तो मैं इसलिए हॉल के लिए लेके आई थी। बट हॉल में ना अभी दूसरे वाले पर्दे पड़े हुए हैं तो मैंने इनको ऐसे ही रख दिया था। मैंने बोला कि कभी ज़रूरत पड़ेगी तो फिर डाल दूँगी, अभी तो ऐसे ही चलो चल रहा है। तो फिर ये रखे हुए थे एक्स्ट्रा, तो मैंने यहाँ पर डाल दिए। और देखो मेरी हाइट है इतनी ज़्यादा कम, तो इस वजह से ना पर्दे <clears throat> कर्टन्स वगैरह डालने में काफ़ी प्रॉब्लम हो जाती है और तो मैं ना डंडे की हेल्प ले लेती हूँ। कोई भी आ, और यहाँ पे ये मेरे बेड का डंडा है तो मैंने इसको लिया हुआ है और ऐसी डंडे की हेल्प से कर्टेंस का का जो रॉड है वो मैंने सेट किया हुआ है और अच्छे से पड़ भी गया है तो मैं ऐसे ही अकेले करती हूँ। जो भी मैं cleaning वगैरह करती हूँ तो जब मुझे अकेले अकेले ही मोस्टली मुझे अकेले ही करना पड़ता है तो मैं ऐसे ही करती हूँ और बस ये हो गया हमारा room का cleaning और इसके बाद में कर्टेंस भी चेंज हो गए और वो वाले कर्टेंस जो है क्लीन थे तो वो वाले मैंने नहीं चेंज किए हुए हैं, जो डोर वाले कर्टेंस थे तो विंडो के ही कर्टेंस ज़्यादा गंदे हो जाते हैं। बाकी डोर वगैरह ज़्यादा ओपन नहीं होता है तो इसलिए वो वाले क्लीन रहते हैं और वो वाले कर्टेंस तो मैंने अभी वॉश करके डाले थे तो इसलिए मैंने उनको नहीं हटाया हुआ है। और अब ये पुराने वाले कर्टेंस को हटा के मैं इनको कर लूँगी वॉश और इसके बाद ये हो गया कर्टेंस का भी काम फिनिश। अब इसके बाद में ऊपर का तो सारा cleaning का काम हो गया है, अब बचा है नीचे का। तो ये जो साइड में पॉट रखा रहता है, आपने देखा होगा मेरी वीडियोज़ में साइड में ग्रीन कलर के बहुत सारे प्लांट्स रखे हुए थे। तो इसको इसको ना मैंने एक जो छोटा सा स्टूल था मेरे पास लकड़ी का तो मैंने उसी लकड़ी के स्टूल पे जो है कवर करके इसको इसी पे रखा हुआ था, अभी कोई स्टैंड नहीं था मेरे पास। तो इसको मैंने कॉर्नर पे रखा हुआ था तो इसको भी थोड़ा सा मैं डस्टिंग कर लूँ, क्योंकि ये भी काफ़ी गंदा हो गया था और आज फाइनली ना इस room की सफ़ाई हो गई है तो बस यही अंदर से खुशी भी मिल रही है कि चलो यार इसी बहाने ना मेरे room की cleaning हो गई, नहीं तो फिर फिर यही है कि पेंडिंग में ही पड़ा रहता और फिर दिवाली आने के टाइम ही सफ़ाई होती इसकी। तो आज पूरी तरीके से Deep cleaning किया हुआ है room को मैंने और अच्छा भी लगा मुझे, थोड़ा खुशी भी हुआ कि room मेरा साफ़ हो गया है और इसमें मैंने ना मैट डाल रखी है क्योंकि यहाँ पे फर्श में अभी टाइल्स नहीं लगा हुआ है तो विदाउट टाइल्स के ना मैं वीडियो शूट करूँगी तो आपको अच्छा नहीं लगेगा देखने में वीडियो। तो मैंने इसलिए नीचे जो है यहाँ पे आ, आ, मैट डाला हुआ है और मैट पे जो है वीडियो ही शूट करती हूँ तो थोड़ा सा अच्छा लगता है मुझे भी। और मैट भी काफ़ी गंदी हो चुका था तो मैं जो है मैट को कैसे साफ़ करूँगी तो वो मैं दिखाऊँगी आपको। मतलब मेरे घर पे जो है <laughs> वैक्यूम क्लीनर नहीं है तो मैं ना ऐसे ही मैट को पहले तो मैं झाड़ू से ही क्लीन कर लूँ, सारा कूड़ा इसका हटा दूँ, झाड़ू से जितना भी कूड़ा निकला हुआ है तो वो मैंने कर दिया हुआ है। अब इसके बाद में मतलब सिर्फ़ झाड़ू से ही मैट नहीं अच्छे से क्लीन हो पाती है तो इसके लिए मैंने लिया हुआ है कपड़े धुलने वाला ब्रश जो होता है जिससे हम कपड़े धुलते हैं ना तो वो वाला ब्रश मैंने लिया हुआ है। और इस वाले ब्रश से जो है मैट बहुत ही अच्छे से क्लीन हो जाती है, बहुत ही ज़्यादा अच्छे से। तो जिस जितना भी मैट पे जो भी चीज़ें चिपक जाती हैं कभी कभी ऐसा होता है कि मैट पे बहुत ही ऐसा कूड़ा चिपक जाता है कि वो झाड़ू से जाता ही नहीं है। तो इस तरीके से जब मैं ब्रश से कभी मैट साफ़ करती हूँ तो बहुत ही ज़्यादा अच्छे से क्लीन होती है। ऐसा लगता है कि जैसे मैट को मैंने वॉश किया हुआ है तो ऐसे मैट क्लीन हो जाती है। और जो बड़ा बड़ा सा कूड़ा है वो ना झाड़ू से ही क्लीन हो जाता है। और बाकी बाद में मैं ना इसको ब्रश तो मैं करती ही रहती हूँ, जैसे वीक में ना दो दो या तीन बार मैं ब्रश से मैट को क्लीन कर देती हूँ। तो मैट इस तरीके से मैं क्लीन करती रहती हूँ। इसके बाद ना मैंने यहाँ पे एक सिंगल वाला सोफ़ा डाल के रखा था बैठने के लिए। तो वो सोफ़े का आज मैंने थोड़ा सा चेंज कर दिया है या उसका मतलब पहले उस साइड में रखा था ना कंप्यूटर की टेबल के साइड में। तो वहाँ पे ना बैठते नहीं बनता था। आज मैंने थोड़ा सा लोकेशन भी चेंज कर दिया है सोफ़े का। इसको मैंने डाल दिया हुआ है जहाँ पे मैं खड़े होकर वीडियो शूट करती हूँ अलमारी के पास में। और इसके बीच मैंने कवर्स जो है झाड़ दिए थे, सोफ़े को भी डस्टिंग कर दिया था और बस कुशन वुशन सब हाथ से झाड़ दिया था और बस इसको मैंने लगा दिया है कुछ इस तरीके से। तो इस तरीके से सोफ़े को भी सेट कर दिया है इसकी जगह पे। अब इसके बाद में यहाँ पे एक छोटा सा भी मैट डाला हुआ था लाइट कलर में। आ, मतलब जो बड़ी वाली मैट है ना उसके आगे एक मैंने छोटा सा मैट डाल के रखा हुआ था जिससे ना कभी कभार ये होता है कि पैर वगैरह गंदे होते हैं तो उस वाली मैट में पैर साफ़ करके और फिर मैं बड़ी वाली मैट पे आती हूँ जिससे क्या होता है कि हमारा जो बड़ा वाला मैट है वो कम गंदा होता है। तो छोटा वाला मैट क्या होता है कि धुलने में इजी रहता है तो वो मैं जल्दी जल्दी धुल देती हूँ, बाकी बड़ा वाला मैट तो बहुत मेहनत लगता है इसमें धुलने में। तो इसके आगे मैंने एक छोटा सा मैट भी डाल के रखा था और इससे एक चीज़ और है कि इससे हमारी फ़र्श भी नहीं दिखेगी। हाँ चूँकि टाइल्स तो लगे नहीं है तो इसलिए ना कुछ इस तरीके से मैट वैट से सारा कुछ कवर करके ही <laughs> इस room को रखा हुआ है मैंने। और टेबल के नीचे मैंने जो घास वाला मैट आता है तो उसको डाल के रखा था ताकि थोड़ा सा डिफरेंट लगे यहाँ पे और अच्छा भी लगे। तो कुछ इस तरीके से कमरे को डेकोरेट किया है मैंने और आपको, आप लोग सोच रहे हैं कि ये किस किस तरीके से जुगाड़ बताया करती हैं तो यार ये कुछ इस तरीके से कमरे को मतलब बहुत लोग बोल चुके हैं कि आपका room काफ़ी आपने अच्छे से डेकोरेट किया हुआ है। तो कुछ ऐसे किया हुआ है डेकोरेट और बस और कुछ नहीं, और बस इसके बाद में ना डस्टिंग कर दूँ और झाड़ू लगाने के बाद में फिर ये इतना सारा कूड़ा निकला हुआ है आज और बहुत सारे मतलब पेपर्स वगैरह और फुटवेयर के बॉक्स वगैरह तो जितना टूटे वूटे बॉक्स थे मैंने निकाल दिए हुए अलग कर दिए हुए हैं और फाइनली आज room की cleaning हो चुकी है और ये सारा कूड़ा अभी ना शाम हो गई थी cleaning करते करते, अभी टाइम हो गया था आई थिंक शाम के सात बज गए थे और मैं सात बजे के बाद में मैंने सात के मतलब आठ बज गया था room cleaning करते करते। और मैं सोच रही थी, यार मुझे खाना भी बनाना है और जल्दी से बस cleaning ख़त्म हो। तो इस टाइम ना पोछा नहीं लगाते हमारे यहाँ, शाम के टाइम पोछा नहीं लगाया जाता है। वैसे तो झाड़ू भी नहीं लगाई जाती है, बट मैंने इसलिए कूड़े को अंदर ही भर लिया था सारा कूड़ा डस्टर में। और ये है कुछ हमारा room जो कि cleaning के बाद में कुछ इस तरीके से आया है। इस room नहीं है मतलब तो ये cleaning के बाद का कुछ है room. तो कैसा लगा आपको? और ये मतलब आज खुशी मिल रही है कि चलो इसी बहाने room क्लीन हो गया पूरा अच्छे से और अच्छा भी लगा मुझे, थोड़ा सा कर्टेंस भी चेंज कर दिए मैंने।
सो फ्रेंड्स ये था आज का vlog एंड बहुत ही ज़्यादा लगा एक room की सफ़ाई करने में, मुझे बहुत ही ज़्यादा टाइम लगा। और ऐसे एक एक room की सफ़ाई अगर की जाए घर पे तो इसलिए सारे room की सफ़ाई हो जाएगी। मतलब एक ही बार में पूरे घर को साफ़ करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है अगर अकेले सब कुछ करना पड़े तो।
तो vlog शूट करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम ज़रूर होती है क्योंकि विदाउट किसी मतलब बिना किसी के हेल्प के vlog शूट करना पॉसिबल नहीं होता है। फिर भी मैंने आप सभी के लिए vlog शूट किया एंड आज मैंने सिर्फ अपने जो मैंने अपना ये room बनाया हुआ था जिसमें मैं वीडियो शूट करती हूँ, तो उसी का मैंने vlog आज आपको दिखाया था room की cleaning का। तो कैसा लगा आपको मेरा vlog? मतलब छोटा सा ही room है, ज़्यादा बड़ा नहीं है, बट टाइम बहुत ज़्यादा लगता है सफाई में। अगर room में सामान हो तो टाइम बहुत ज़्यादा लगता है सफाई में। तो आपको मेरा ये vlog कैसा लगा? एंड मेरे लिए vlog मतलब साड़ी पहन के vlog बहुत ही ज़्यादा मुश्किल रहता है, मतलब तीन चार बार तो मेरी साड़ी खुल गई थी। तो साड़ी पहन के vlog मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, बट आप लोग इतना ज़्यादा प्यार देते हो एंड आप सभी को साड़ी में vlog चाहिए, इसलिए मैं इतनी मेहनत आप सभी के लिए कर रही हूँ। तो vlog को ज़्यादा से ज़्यादा प्यार देना, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा प्यार देना, vlog को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। एंड अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना एंड कमेंट करना आपको मेरा ये room cleaning का vlog कैसा लगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।